हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका अपना channel quiz of the day with AJ में आपका स्वागत है। मैं आपका साथी एजे। आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं HURL यानी कि हिंदुस्तान उर्वरक रासायनिक लिमिटेड में आई बम्पर vacancy के बारे में। इस इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि जब आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि ये पहले आपको ट्रेनिंग करवाएगा एक साल का, ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद जो आपका बेसिक ट्वेंटी थ्री थाउजेंड से स्टार्ट करेगा, उतना बेसिक होने के बाद आपको इन हैंड सैलरी कितना आएगा, वीडियो के लास्ट में मैं आपको पे स्लिप भी दिखाऊंगा। अभी अभी का अभी के वहां अभी का जो चल रहा है डीए या फिर जो भी अलाउंस अभी मिल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अभी जो इन हैंड सैलरी आ रहा है उससे आप लोग कैलकुलेशन कर सकते हैं कि एक साल बाद आपका कितना होगा। साथ ही साथ आपको ट्रेनिंग में कितना लीव मिलेगा, उसके बाद आपको ट्रेनिंग में कितना स्टाइपेंड मिलेगा, कितना एचआरए, उसके बाद एचआरए मिलेगा, क्या फैसिलिटीज मिलेगा, ट्रेनिंग के बाद क्या फैसिलिटीज मिलेगा, इन हैंड सैलरी कितना आएगा, कितना डिडक्शन होगा, सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ ही साथ मैं एक चीज और आपको बता देता हूं कि इस बार रणनीति हमारा जीरो से नहीं एक्सपीरियंस से स्टार्ट होगा। जो कुछ आप लोगों को इससे पहले वाले एग्जाम में देखने को मिला, इस एग्जाम में मैं कोशिश करूंगा इसका जो भी वीडियो लाऊंगा थोड़ा मॉडरेट लेवल से, इजी लेवल से लेकर के हाई लेवल तक का भी प्रयास करूंगा। HURL से रिलेटेड भी मैं वीडियो लाऊंगा, डेफिनेटली लाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ऐसे भी हैं जिनको हमारे वीडियो से हेल्प मिलता है। कुछ दोस्त निगेटिव कमेंट भी किए, निगेटिव फीडबैक भी दिए, उन दोस्तों को इग्नोर करते हुए जिनके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, जिनके लिए हमारा चैनल हेल्पफुल है, उनके लिए मैं मेहनत करूंगा, मैं पीछे नहीं हटने वाला। और फ्री ऑफ कॉस्ट, फ्री में ही मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा। भले कुछ लोग पैसा लेकर के आपको पैसा लेते हैं या फिर अच्छा खासा फीस लेकर के ऑफलाइन क्लास देते दें, ऑनलाइन क्लास दें, डजेंट मैटर, आपका इच्छा करें या ना करें, मैं किसी का वो बुराई नहीं करूंगा। बट मैं अपने चैनल पे लेकर के आऊंगा वीडियो HRL से रिलेटेड भी। अभी तो ये एडवर्टाइजमेंट का पूरा फुल वीडियो है, इसके बाद फिर सिलेबस का लाऊंगा, इसके बाद फिर bsc वालों के लिए भी उसमें जो 100 क्वेश्चन आने हैं, 150 क्वेश्चन आने हैं दोनों। जैसे कि अगर आप chemical वाले हैं तो 100 क्वेश्चन आपका chemical स्ट्रीम से रहेगा और 50 क्वेश्चन जो है सो नॉन टेक से रहेगा। 150 क्वेश्चन आने हैं। अगर bsc वाले हैं तो आपको 100 क्वेश्चन केमिस्ट्री से रहेंगे और 50 क्वेश्चन, मतलब 50 क्वेश्चन वाला जो पार्ट है नॉन टेक वाला वो कांस्टेंट है, दोनों में सेम है, और जो 100 क्वेश्चन वाला पार्ट है वो डिफरेंट है। ये बात मैं एडवर्टाइजमेंट में आपको बताया हूं। तो बिना समय गवाते हुए चलते हैं आज के इस एडवर्टाइजमेंट की तरफ, एक बार देख लीजिए इसको।
हाँ तो दोस्तों चलते हैं इसके एडवर्टाइजमेंट की तरफ। इस एडवर्टाइजमेंट में मैं जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं बस उसका जिक्र करूंगा, बाकी फुल एडवर्टाइजमेंट के लिए आप नीचे दिए गए telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे उस, इसका फुल एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगा आपको। और मैं भी आपके पास ऑलरेडी पहुंच भी गया होगा क्योंकि vacancy ये दो तीन दिन पहले आ चुकी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ ये बता देना चाहता हूं कि ये जो HURL है, सबसे पहले ये मैं ये बता देना चाहता हूं कि ये जो HURL है, कुछ लोग लाइटली लेंगे कि छोटी मोटी कंपनियां हैं, तो दोस्त ये बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत अच्छा इसका सैलरी पैकेज भी ठीक ठाक है, ठीक है। तो HURL जो है हिंदुस्तान उर्वरक रसायन लिमिटेड HURL, ये कौन एक ज्वाइंट वेंचर कंपनी है, ठीक है, जो Indian Oil Corporation, IOC, NTPC, Coal India Limited, Fertilizer Corporation of India Limited, FCIL and Hindustan Fertilizer Corporation Limited, H P HFCL, with prime uh, objective to establish the operate state of, of the art environment friendly and energy efficient natural waste fertilizer complex, जिसमें कि अमोनिया एंड यूरिया इसका ये सब कैपेसिटी दिया हुआ है। मेरा ये बताने का पर्पस है कि ये बहुत अच्छी कंपनियां हैं, आप ये सब कंपनी देख ही रहे हैं, IOCL, NTPC, FC, FCIL और FCL, ये बड़े-बड़े कंपनियों के द्वारा ये ज्वाइंट वेंचर है। तो अच्छे से आपको प्रिपरेशन करना है, vacancy भी ठीक ठाक है। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे vacancy का बात कर लेता हूँ कि ये जो vacancy है ये ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए जिसमें कि 40 chemical में पोस्ट है और उसके बाद इंस्ट्रूमेंटेशन में 15 पोस्ट है, ठीक है। और इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, फुल टाइम रेगुलर डिप्लोमा चाहिए। और कुछ दोस्त जैसे डिस्टेंस से कर लिए हैं, ठीक है, एएमआई से भी अगर किए हैं, एएमआई से chemical इंजीनियरिंग, तो वो भी एलिजिबल है इसके लिए, ठीक है। इसके बाद अब हम बात करते हैं, और उसके बाद देखिए इलेक्ट्रिकल का इसमें से 6 पोस्ट है। इसके बाद अब हम बात करते हैं डिप्लोमा लेवल पे, जिसका कि मैं एक प्रिपरेशन का भी सीरीज चलाऊंगा, वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई पे नहीं करना है वीडियो देखने के लिए, फ्री में, जिसमें कि आपको vacancy डिटेल्स जो है chemical वालों के लिए 130 vacancy है। 130 vacancy बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा होता है, कम नहीं है chemical में। और इसके लिए आपको 3 इयर्स फुल टाइम डिप्लोमा चाहिए। जो दोस्त लेटरल एंट्री से किए हैं वो इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। इसलिए आप किसी भी क्वेश्चन को पूछने से पहले एडवर्टाइजमेंट जरूर पूछ पढ़ लें। फुल टाइम डिप्लोमा चाहिए अगर, या फिर bsc किए हैं PCM में से किसी चीज से, तो वो भी इसके लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है।
और उसके बाद डिप्लोमा के लिए 15 जो है सो इंस्ट्रूमेंटेशन के vacancy हैं। इसके बाद और, और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैं आपको बताऊंगा। और जैसे ये कह रहा है कि मिनिमम 50% मार्क्स जो है सो डीईटी वालों के लिए, डिप्लोमा वालों के लिए जो है 50% मार्क्स, अक्सर इससे ज़्यादा तो सबका होता ही है। तो ये सब पॉइंट एक बार थोड़ा सा आप लोग पढ़ लीजिएगा। जैसे देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है, candidate holding a qualification acquired through part time corresponding distance mode are not eligible to apply. अगर कोई पार्ट टाइम किया है, ठीक है, कोरस्पॉन्डेंस किया है, डिस्टेंस मोड से किया है, तो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। तो एक बार आप लोग एडवर्टाइजमेंट जरूर से जरूर पढ़ लें दोस्त, ठीक है। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये सब एक बार पढ़ लीजिएगा आप लोग। पूरा एडवर्टाइजमेंट पढ़ूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। एक इंपॉर्टेंट बात क्या है, तो इंपॉर्टेंट बात यहां पे यह है कि nature and period of engagement, the selected candidate will be engaged on training. जो अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको ट्रेनिंग पे रखा जाएगा। Will have to undergo a minimum training for period of 1 year. Minimum एक साल का आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा, ओके। और उसके बाद अगर जीईटी वाले हो या डीईटी वाले, upon successful completion of the training period candidate will be considered for absorption as engineer at E one in executive grade. ये बीटेक वालों के लिए है। और जो हमारे दोस्त डिप्लोमा वाले हैं उनको भी upon successful completion of the training period candidate will be considered for the absorption in junior engineer assistant grade 1 at non executive supervisor grade. तो ये परमानेंट जॉब है, आपको ये ट्रेनिंग के बाद आपको परमानेंट रेगुलर वहां पे कर दिया जाएगा, ठीक है। और इसमें आपको क्या स्टाइपेंड दिया जाएगा वो मैं आपको यहां पे बता देता हूं। बीटेक वालों के लिए, गेट वालों के लिए 40,000 जो है स्टाइपेंड देगा, प्लस, प्लस एकोमोडेशन देगा। अगर आपको एकोमोडेशन नहीं देगा तो अगर आप बाहर रहेंगे तो एचआरए देगा, ठीक है। परमानेंट होने के बाद 40,000 से 1,40,000 प्लस ये जो है सो बेसिक रहेगा और उसका सीटीसी इतना जाएगा। और एक डिप्लोमा वाले को 23,000 जो है सो स्टाइपेंड देगा एक साल की ट्रेनिंग के दौरान। और अगर आपको रूम दे दिया तो ठीक है, नहीं तो एचआरए देगा। और परमानेंट होने के बाद आपको बेसिक ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री थाउज़ेंड से स्टार्ट होगा बेसिक। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊँगा कि जब तेईस हजार जो है बेसिक देगा तो आपका नेट पे कितना बनेगा, मैं आपको पे स्लिप भी दिखाऊँगा HURL का, ठीक है। तो वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहिए क्योंकि ये वीडियो आपको बहुत सारा चीज क्लियर करने वाला है। और सीटीसी आपको 7.7 लाख अप्रॉक्स जाएगा, ठीक है। और ये कुछ दोस्त कंफ्यूजन में हैं कि अगर सर मैं अप्रेंटिसशिप कर रखा हूं तो क्या मैं एलिजिबल हूं कि नहीं, तो बिल्कुल आप, आप एलिजिबल हो, अप्रेंटिसशिप हो या फ्रेशर्स, आप इस बिल्कुल एलिजिबल हो, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, ये परमानेंट जॉब है, ठीक है। इसके बाद और जो उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज हैं वो देख लीजिए, बेनिफिट्स ऑन एब्जॉर्प्शन। जब आपका हो जाएगा एक साल का वो कंप्लीट, जब आपको रेगुलर कर दिया जाएगा तो सारा कुछ मिलेगा, बेसिक भी मिलेगा, फिर उसके बाद डीए मिलेगा, एचआरए मिलेगा, कंपनी एकोमोडेशन मिलेगा, ठीक है। और जो भी अदर अलाउंसेस हैं, चाहे वो लीव हो, मेडिकल फैसिलिटी हो, सारा कुछ आपको मिलेगा, ठीक है। चाहे वो कंट्रीब्यूशन ऑफ प्रोविडेंट फंड, उसका ग्रेच्युटी, सारा कुछ आपको। उसके बाद super superannuation benefit scheme, ठीक है, ग्रुप पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, सारा कुछ आपको जो भी एक सरकारी कर्मचारी को मिलता है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय को, आपको सारा बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है। तो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। और during training period the candidate will be entitled for the following leaves in a year. एक साल का जो आपको ट्रेनिंग होगा जिसमें सिर्फ आपको 12 सीएल मिलेंगे, 6 हॉलीडे मिलेंगे और 10 जो है सिक लीव मिलेंगे। मतलब 10 6 16, मतलब 10 प्लस 6 प्लस 12, ठीक है, मतलब 12 6 18 28, 28 लीव आपको ओनली मिलेंगे ट्रेनिंग पीरियड में, ठीक है। उसके बाद जब आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आपको डिप्लोमा वालों के लिए भी मैं पढ़ देता हूं, एक पहले इसमें मेरा फोकस डिप्लोमा वाले पे ही है, ठीक है। देखिए, the selected DET candidate will be required to to execute a service agreement bond 2 lakhs to serve the company for at least 3 years after successful completion of the training. जब आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तब कुछ दोस्त कंफ्यूजन में हो रहे हैं कि हम ट्रेनिंग में भी क्या हमको बॉन्ड भराएगा, क्या ट्रेनिंग में भी हमको पे करना पड़ेगा, तो ऐसा नहीं है। ट्रेनिंग में एक साल के ट्रेनिंग में अगर आप छोड़ के जाते हैं तो उसके लिए आपको कोई बॉन्ड नहीं भरना है, कोई पे नहीं करना पड़ेगा। जब आपका परमानेंट हो जाएगा तब आपको मिनिमम 3 साल जो है सो उसमें जॉब करना ही करना पड़ेगा। उस बीच अगर आप छोड़ के जाते हैं तो आपको 2 लाख का बॉन्ड है वो आपको पे करके जाना पड़ेगा, ठीक है। ये डिप्लोमा वालों के लिए, बीटेक के लिए ये 4.5 लाख रुपया है, ठीक है। बट ट्रेनिंग पीरियड में ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये ये सब चीज आप लोग देख लीजिए।
ठीक है। अब देखिए इसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीजें ये है कि डिप्लोमा वाले के लिए मिनिमम एज 18 और मैक्सिमम एज 27 है। अगर आपका एज 18 से 27 के बीच में है तभी आप भर सकते हैं, कोई एज रिलैक्सेशन नहीं है, कोई कास्ट वाइज, कोई चाहे वो S C S T O B C कुछ भी आपका कैटेगरी है, आपका एज 18 से 27 के बीच में होना चाहिए। अगर आप इसके ऊपर के हैं तो आप एलिजिबल नहीं है, क्लियर मेंशन्ड है। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस आप लोग पूरा देख सकते हैं। जो जो इंपॉर्टेंट बातें हैं उस पर मैं फोकस करूंगा, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो है सिलेबस, ठीक है। सिलेबस, सिलेबस में यहां पे आपको डिप्लोमा वाले के लिए, डिप्लोमा वाले के लिए क्या है कि डिप्लोमा वालों के लिए और bsc वालों के लिए ये टेक्निकल क्वेश्चन का अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशन में रहेगा। मतलब टोटल तो 150 क्वेश्चन रहेंगे एग्जाम में। टोटल क्वेश्चन कितने रहेंगे? 150 क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें से 50 क्वेश्चन जनरल इंग्लिश से, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से, रीजनिंग से और जनरल नॉलेज से। यहां से तो 50 क्वेश्चन ये दोनों में रहेंगे, चाहे आप डिप्लोमा वाले हैं या bsc वाले, ये 50 क्वेश्चन जो है दोनों के लिए कॉमन होंगे, ठीक है। इसके बाद टेक्निकल क्वेश्चन जो 100 मार्क्स का होगा वो डिप्लोमा वाले के लिए जो है सो अलग रहेगा और bsc वालों के लिए अलग रहेगा, जिसमें कि आपको केमिस्ट्री स्ट्रीम से थोड़ा डीप पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोग कंफ्यूज नहीं होना है। आपका क्वेश्चन पेपर जो है सो 100 मार्क्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा अलग-अलग होगा, bsc वालों के लिए अलग और डिप्लोमा वालों के लिए अलग क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं। इसके बाद ये how to apply, ये वो, ये सब आप पूरा आप लोग खुद से पढ़ लीजिए, इसको मैं नहीं पढ़ूंगा, इसको मैं नहीं बताऊंगा। जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वही मैं बताऊंगा आपको। उसके बाद आपको इसमें एप्लीकेशन फीस जो है सो 500 रुपये लगेंगे, ठीक है। उसके बाद, हाँ, उसके बाद मैं डायरेक्ट आपको बता देना चाहता हूं कि इसका जो 1 तारीख से जो है 1 अक्टूबर से ये फॉर्म भराना स्टार्ट होगा, 21 अक्टूबर तक भराएगा, ठीक है। तो इस तरह से पूरा कंप्लीट हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि ये इस एडवर्टाइजमेंट में आपको कुछ चीजें समझ में आई होगी, कुछ डाउट्स क्लियर हुए होंगे। और साथ ही साथ मैं अब इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं इसका पे स्लिप जब आपका परमानेंट हो जाएगा तो आपका इन हैंड कितना आएगा, ग्रॉस कितना जाएगा, वो मैं आपको बताना चाह, बता रहा हूं, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो के साथ। जी, जब आपका परमानेंट होगा तब आपको बेसिक पे जो है, बेसिक पे जब 23,000 मिलेगा तो अभी का डीए जो चल रहा है उस हिसाब से ये अभी का सीन है, उस समय आपका डीए अलग हो सकता है, ठीक है। यहां पे आपको एचआरए भी ऐड होगा, इसमें एचआरए ऐड नहीं है। नेट पे यहाँ पे 38,258 है अभी के डीए के हिसाब से, उस टाइम पे आपका हो सकता है थोड़ा बहुत बढ़ जाएगा, और इसमें एचआरए ऐड नहीं है, ठीक है। अगर आपका बाहर आप रहेंगे तो आपको एचआरए भी मिलेगा, ठीक है। तो इसमें 2000 और ऐड कर दीजिए, मतलब आपको 40 के तो मिनिमम 40 के से ऊपर ही आपका सैलरी बनेगा, ठीक है। स्टार्टिंग से फर्स्ट मंथ से आपको 40 के से ऊपर आपको इन हैंड सैलरी मिलेगा, ठीक है। और उसका ग्रॉस क्या होता है ये आप यहां पे देख सकते हैं, ओके। तो उम्मीद करते हैं कि हमारा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।